नमस्कार, Hindi Sadhan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हिंदी साहित्य का इतिहास से जितने भी प्रश्न अभी तक 2000 से 2021 तक पूछे गए हैं, उन सभी प्रश्नों को लेकर मैं उपस्थित हुई हूँ। ये प्रश्न टीजीटी, पीजीटी और NVS, TGT, PGT, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh यानी सभी राज्यों से संबंधित प्रश्नों को लेकर आई हूँ। आप हर प्रश्न के नीचे भी देख सकते हैं। जैसे पहला प्रश्न है, वह टीजीटी परीक्षा 2021 का पूछा गया प्रश्न है। तो आइए ऐसे ही सभी प्रश्नों को हम सॉल्व करते हैं और उनके व्याख्या के साथ। तो वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें। इस वीडियो में हमने 50 प्रश्नों को समाहित किया है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, गारसा द तासी के इतिहास ग्रंथ द ला लित एत्यूर एंदुई हिंदुस्तानी का दूसरा संस्करण कब प्रकाशित हुआ था? तो दूसरा संस्करण जो प्रकाशित हुआ था वह 1971 ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। 1971 ईस्वी में यह जो दूसरा संस्करण प्रकाशित हुआ था तो वो तीन भागों में विभक्त हो गया था। आइए अब हम दूसरे प्रश्न के तरफ आगे बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न है, हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा का सूत्रपात किसने किया? तो दूसरा प्रश्न का ऑप्शन दूसरा आंसर हो जाएगा गारसा द तासी। गारसा द तासी ने इतिहास लेखन की परंपरा का सूत्रपात किया था। अब अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन का सर्वप्रथम प्रयास किसने किया था? ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, गारसा द तासी। गारसा द तासी ने सर्वप्रथम हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन का प्रयास किया था। अगला जो प्रश्न है वह है, हिंदी साहित्य के इतिहास का लेखन सर्वप्रथम किस भाषा में हुआ? ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, फ्रेंच भाषा में। अब अगले प्रश्न के तरफ आगे बढ़ते हैं। हिंदुस्तानी साहित्य का इतिहास लिखने वाले गारसा द तासी किसके विद्वान थे? ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, फ्रांसीसी विद्वान थे गारसा द तासी। अगले प्रश्न के तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य का इतिहास लिखने वाले प्रथम लेखक का नाम है?
ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, गारसा दा तासी हिंदी साहित्य का इतिहास लिखने वाले प्रथम लेखक हैं। अगले प्रश्न के तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, काल क्रमानुसार लिखा गया हिंदी साहित्य का इति, प्रथम इतिहास ग्रंथ है। ऑप्शन आप सभी देखते जाएंगे, क्योंकि अगर मैं सभी ऑप्शन को बोलूँगी तो समय ज़्यादा लगेगा, तो आप इस वीडियो को पॉज करके ऑप्शन को अच्छे से पढ़ सकते हैं। तो इसमें ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, the modern vernacular literature of Hindustan. Hindi साहित्य का पहला इतिहास ग्रंथ लिखा गया। ये देखिए, यह प्रवक्ता परीक्षा 2009 में आया हुआ प्रश्न है। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य का प्रथम व्याकरण किसने लिखा? तो हिंदी साहित्य का प्रथम व्याकरण जो लिखा है वो है जोशुआ केटलर। ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। अब अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के इतिहास ग्रंथ में कालों के नामकरण का आधार क्या रहा है? ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, युग प्रवृत्ति। युग प्रवृत्ति आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास ग्रंथ हिंदी साहित्य का इतिहास में कालों के नामकरण को युग प्रवृत्ति के नाम से जाना गया। हिंदी साहित्य के इतिहासों के कालों का दोहरा नामकरण करते हुए उन्हें चार कालों में बांटा है। किसने? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। अगला प्रश्न है, रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास मूलतः किस कृति की भूमिका में के रूप में लिखा गया था? तो इसका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, हिंदी शब्द सागर। अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, रामचंद्र शुक्ल का साहित्य इतिहास ग्रंथ हिंदी साहित्य का इतिहास नागरी प्रचारणी से प्रकाशित होकर शब्द सागर की भूमिका में किस शीर्षक से लिखा गया था? ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, हिंदी साहित्य का विकास। अगला प्रश्न है, इनमें से वह कौन सी रचना है जिसे मूलतः हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में लिखा गया था, किंतु बाद में उसे स्वतंत्र ग्रंथ बना दिया गया? यह देखिए, यह प्रश्न KVS प्रवक्ता परीक्षा 2014 में पूछे गए थे। इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल कृत हिंदी साहित्य का इतिहास।
अगला प्रश्न है, आचार्य शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास किस ग्रंथ की भूमिका के रूप में छपा था? ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, हिंदी शब्द सागर। अगले प्रश्न के तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा रचित हिंदी साहित्य का इतिहास का प्रकाशन वर्ष है। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी। अगला प्रश्न है, इतिहास लेखन की सबसे विकसित पद्धति है। तो इतिहास लेखन की जो सबसे विकसित पद्धति है वह है विधेयवादी पद्धति। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपना हिंदी साहित्य का इतिहास ग्रंथ इसी पद्धति पर लिखा है और इस पद्धति में युगीन प्रवृत्ति और कालों को वैज्ञानिक रूप से निरूपित किया गया है। तो इस प्रकार से इतिहास लेखने, लेखन की जो सबसे विकसित पद्धति है वो है विधेयवादी पद्धति, इसे याद रखना है। अगला प्रश्न है, शिवसिंह सरोज का रचना काल है। तो शिवसिंह सरोज का रचना काल है अठारह सौ तिरासी ईस्वी, अठारह सौ तिरासी ईस्वी। लेकिन ऑप्शन में अठारह सौ तिरासी कहीं नहीं लिखा है, लेकिन तो इसलिए यह प्रश्न का जो उत्तर है, ऑप्शन है, वह गलत कहा जाएगा। इसका ऑप्शन होगा अठारह सौ तिरासी। अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। आंग्ल भाषा में लिखा गया हिंदी साहित्य का इतिहास स्केच ऑफ लिटरेचर के लेखक हैं। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, पादरी एडविन ग्रेव्स। अगला प्रश्न है, a sketch of Hindi literature के लेखक कौन है? ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, एडविन ग्रेव्स। अगला प्रश्न है, ग्रियर्सन कृत the model vernacular literature of Hindi Hindustan का हिंदी अनुवाद किसने किया? ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, डॉक्टर किशोरी लाल गुप्त। अगला प्रश्न है, डॉक्टर किशोरी लाल गुप्त ने इनमें से किस ग्रंथ का हिंदी अनुवाद हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास शीर्षक से किया?
ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, the modern vernacular literature of Hindustan. अगला प्रश्न है, इनमें से किस ऐतिहासिक ग्रंथ को किशोरीलाल गुप्त ने हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास नाम से अनुवाद करके प्रकाशित कराया? ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, the modern vernacular literature of Hindustan को। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या 24, the modern vernacular literature of Hindustan Hindi साहित्य के इतिहास ग्रंथ के लेखक का नाम है। ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, जॉर्ज ग्रियर्सन। तो अभी तक आपने देखा कितने सारे प्रश्न हैं जो अलग-अलग तरीके से पूछा गया है और हिंदी साहित्य के इतिहास से लिया गया प्रश्न है। यह पीजीटी परीक्षा 2004 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। तो आगे बढ़ते हैं, प्रश्न अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 25, the modern vernacular literature of Hindustan के लेखक है। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, जॉर्ज ग्रियर्सन इसके लेखक हैं। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ में सर्वप्रथम किस साहित्य का काल विभाजन मिलता है? तो यहाँ पर आप अब प्रश्नों को अच्छे से देख सकते होंगे। प्रश्न संख्या 26, इसका ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा कि जॉर्ज ग्रियर्सन। हिंदी साहित्य के काल विभाजन सबसे पहले जॉर्ज ग्रियर्सन ने किया। अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य के लेखन और काल विभाजन में कवियों के नाम सर्वाधिक उपयोग किया है, किसने सबसे ज़्यादा कवियों के नाम को उपयोग किया है? तो वे हैं मिश्र बंधु। मिश्र बंधु जी ने लगभग 5000 कवियों को अपने मिश्र बंधु विनोद नामक जो इनका कृति है उसमें 5000 कवियों को स्थान दिया है और इन्होंने सबसे अधिक कालखंडों में हिंदी साहित्य के इतिहास को विभाजित किया है। तो अगले प्रश्न के तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, किस इतिहास लेखन ने अपने इतिहास ग्रंथ में लगभग 5000 कवियों का विवरण दिया है? तो अभी हमने इस प्रश्न को देखा, तो आप सब बिना उत्तर जाने ही मुझे उम्मीद है कि इसका उत्तर दे दिए होंगे। तो इसका उत्तर पहला सही हो जाएगा, मिश्र बंधु।
इन्होंने ही सबसे ज़्यादा यानी लगभग पाँच हज़ार कवियों का अपने इतिहास में विवरण दिया है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, मिश्र बंधु विनोद नामक हिंदी साहित्य के इतिहास लेखकों के नाम है। तो इसमें जो मिश्र बंधु विनोद नामक हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा, तो ये तीनों जो थे मिश्र बंधु विनोद में तीन जो कवि थे वे थे गणेश बिहारी मिश्र, श्याम बिहारी मिश्र, सुखदेव बिहारी मिश्र। ये तीनों भाई थे आपस में और इन तीनों ने मिश्र बंधु विनोद नामक हिंदी साहित्य के इतिहास को लिखा। तो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न के तरफ। अगला प्रश्न है, मिश्र बंधु विनोद का चौथा भाग कब प्रकाशित हुआ? ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, 1934 ईस्वी में मिश्र बंधु विनोद का चौथा भाग प्रकाशित हुआ। अगला प्रश्न है, मिश्र बंधु विनोद कितने भागों में प्रकाशित हुआ है? तो ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, चार भागों में प्रकाशित हुआ है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मिश्र बंधु विनोद से संबंधित कितने सारे प्रश्न बन रहे हैं। पहला प्रश्न आप फिर से देख लीजिएगा कि उसमें पूछा गया है कि लेखक ने कितने कवियों को शामिल किया, और दूसरे प्रश्न में है कि यह कितने भाग में है, और अन्य प्रश्नों में ऐसे ही अगले प्रश्न के तरफ आगे बढ़ते हैं हम। तो इस प्रकार से इस ग्रंथ से कई सारे प्रश्न बने हैं कि मिश्र बंधु विनोद कितने भागों में है, तो ये चार भाग में है। और इसे अगला प्रश्न इसी से लिया गया है, मिश्र बंधुओं ने परिवर्तन काल की समय सीमा निर्धारित की है। तो उन्होंने परिवर्तन काल की समय सीमा जो निर्धारित की है वो सम्मत 1890 विक्रम संवत से 1825 विक्रम संवत। अगला प्रश्न है, मिश्र बंधु की पुस्तक हिंदी नवरत्न में इनमें से किस कवि को स्थान नहीं मिला? तो इसमें से जायसी जी को स्थान नहीं मिला था इनके नवरत्न में। और जो जिस कवि को स्थान मिला उसमें थे तुलसी, सूर, देव, बिहारी, भूषण, केशव, मतीराम, चंद बरदाई और हरिश्चंद्र। तो इनमें से जो तीन कवि थे, तुलसी, सूर और देव। तो ये बृहत त्रयी कवि थे और जो मध्य त्रयी में कवि थे वे थे बिहारी भूषण केशव और लघु त्रयी में मतीराम चंदवरदाई और हरिश्चंद्र को लिया गया था। आइए अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, मिश्र बंधु द्वारा रचित नवरत्न में इनमें से किन कवि को सामने नहीं, एक प्रश्न रिपीट हो रहा है क्या? मिश्र बंधु द्वारा लिखित हिंदी नवरत्न में इनमें से किस कवि को स्थान नहीं मिला? अब फिर से क्वेश्चन उसी से रिलेटेड है कि किस कवि को स्थान नहीं मिला, तो ऑप्शन तीसरा हो जाएगा मलिक मोहम्मद जायसी को हिंदी नवरत्न में स्थान नहीं मिला था। अगला जो प्रश्न है वह है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने प्रथम उत्थान का समय कब से कब तक निर्धारित किया है? तो ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, अठारह सौ अड़सठ से अठारह सौ तिरानवे ईस्वी। अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य का इतिहास की आधुनिक गद्य साहित्य परंपरा का प्रवर्तक के अंतर्गत प्रथम उत्थान की काल अवधि निर्धारित की है। तो इन्होंने जो काल अवधि निर्धारित की थी वह है संवत 1925 से 1950। संवत उन्नीस सौ उन्नीस सौ पच्चीस पच्चीस से से 1950। यहाँ पर ऑप्शन छूट गया है तो आप आंसर को ही देख लें। तो इस प्रकार से इसका उत्तर यह हो जाएगा संवत 1925 से 1950। अब अगले प्रश्न के तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने द्वितीय उत्थान का समय कब से कब तक माना है? ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, अठारह सौ तिरानवे से 1918 ईस्वी। अगले प्रश्न के तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य का आरंभ कब से माना है? तो उन्होंने विक्रम संवत 1050 से माना है। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है वह है विक्रम संवत 1050 से 1375 की काल अवधि में लिखे गए हिंदी साहित्य का वीर गाथा काल के रूप में नामकरण किसने किया? तो ये आप सभी को पता होनी चाहिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने वीर गाथा नाम से आदिकाल को नामकरण किया। आदिकाल किसने कहा था? तो आदिकाल यह हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा था। ये भी प्रश्न आपको आगे देखने को मिल सकता है। चलिए अगले प्रश्न के तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चालीस। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार हिंदी साहित्य के आदिकाल की समय सीमा है। तो आदिकाल की जो समय सीमा है वह है विक्रम संवत एक हज़ार पचास से तेरह सौ पचहत्तर तक। अगला जो प्रश्न है वह है हिंदी साहित्य की भूमिका के लेखक कौन है? ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, हिंदी साहित्य की भूमिका के लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं। हिंदी साहित्य की भूमिका इन्होंने हिंदी साहित्य को आदिकाल तथा हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास नामक साहित्य इतिहास ग्रंथ भी इन्होंने लिखा है। इनकी लिखी तीन जो ग्रंथ है उसमें से है हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल, हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास। चले अगले प्रश्न के तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न सुमेलित करने वाला प्रश्न है। सुमेलित करना है, पुस्तक और उनके लेखक को दे दिया है, जिसमें से साहित्य का इतिहास दर्शन यह है नलिन विलोचन शर्मा। नलिन विलोचन शर्मा, भाषा काव्य संग्रह, नलिन विलोचन शर्मा, भाषा काव्य संग्रह, महेश दत्त शुक्ल, हिंदी भाषा और साहित्य श्याम सुंदर दास, हिंदी भाषा का साहित्य, हिंदी भाषा और साहित्य का विकास ये है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। तो आइए देखते हैं ऑप्शन कौन सा सही हो गया। तो पहला का नलिन विलोचन शर्मा, ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। दूसरा का आप एक बार फिर से वीडियो को पॉज करके इसको देख सकते हैं। चले आगे अगले प्रश्न के तरफ बढ़ते हुए, हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास किसकी रचना है? प्रश्न संख्या तियालीस, जिसमें ऑप्शन पहला सही हो जाएगा डॉक्टर राम स्वरूप चतुर्वेदी। तो इन्होंने हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास की रचना की। अगले प्रश्न के तरफ आगे बढ़ते हैं।
हिंदी साहित्य का इतिहास नामक ग्रंथ के लेखक हैं। ऑप्शन में आप देख रहे हैं कि विजेंद्र स्नातक, नलिन विलोचन शर्मा, नामवर सिंह, डॉक्टर विनय मोहन। लेकिन जो इनके ऑप्शन सही होना चाहिए उसके बारे में हम बातें करेंगे कि हिंदी साहित्य का इतिहास दर्शन पुस्तक किसी ने नहीं लिखा है। नलिन विलोचन शर्मा ने साहित्य का इतिहास दर्शन नाम से एक ग्रंथ लिखा है। हो सकता है कि इसी प्रश्न को आयोग ने लिखने चाहा हो, लेकिन इसमें त्रुटि आ गई है प्रश्न में, तो इस प्रश्न को हम यहीं छोड़ देते हैं और अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना कब हुई थी? तो नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में हुई थी। अगला प्रश्न है, नागरी प्रचारणी सभा के संस्थापकों में कौन नहीं थे? तो कौन नहीं थे? इसमें बाबू श्याम सुंदर दास थे, पंडित रामनारायण मिश्र थे, ठाकुर शिव कुमार सिंह थे और रामचंद्र वर्मा नहीं थे। तो ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, रामचंद्र वर्मा इनके संस्थापक नहीं थे। किसके? नागरी प्रचारणी सभा के। आइए अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, प्रश्न काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना हुई थी। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, अठारह सौ तिरानवे में काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है, नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना हुई थी। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, अठारह सौ तिरानवे ईस्वी। अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, हिंदी शब्द सागर का प्रकाशन किस संस्था ने किया था? तो हिंदी शब्द सागर का स्थाप संस्थापना जिन्होंने किया था उसमें है नागरी प्रचारणी सभा। नागरी प्रचारणी सभा एक संस्था है जिसने हिंदी शब्द सागर का प्रकाशन किया था। यह पीजीटी 2013 में पूछे गए प्रश्न है। अब अगला और अंतिम प्रश्न है इस वीडियो का। जैसा कि पहले ही हमने बताया था, इस वीडियो में हमने 50 प्रश्नों को लिया है।
तो चले अब अंतिम प्रश्न के तरफ आगे बढ़ते हैं। हिंदी साहित्य का बृहत इतिहास इस इतिहास ग्रंथ का प्रकाशन किया था। किसने इस इस इतिहास ग्रंथ का प्रकाशन किया था? तो नागरी प्रचारणी सभा काशी ने इस इतिहास ग्रंथ का प्रकाशन किया था। तो आज के प्रश्न में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक वीडियो देखने के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।